हेलो दोस्तों, आपने यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। गाइज आज की वीडियो में मैं बात करूंगा जो अभी अभी आपका डीडीसी का पहले शिफ्ट का पेपर हुआ है। दोस्तों बेहद आसान ये पेपर आ गया, जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। गाइज पहले शिफ्ट का पेपर जो भी आंसर की मुझे बतानी है आप लोगों को, सभी को मैं ट्रिक से कराने वाला हूँ। तो गाइज जल्दी से देख लेंगे, वीडियो को देखने से फ़ायदा क्या होगा, अगले पेपर में आपके 9 से 10 सवाल यहाँ से रिपीट करने वाले हैं। तो गाइस जल्दी से देख लेते हैं, एक एक सवालों को ट्रिक से कर लेते हैं। तो गाइज अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, तो गाइज ये नीचे लाल कलर का बटन दबाकर बहुत ही बेहतरीन चैनल है सभी गवर्नमेंट जॉब के लिए। तो गाइज ये लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, नीचे बेल को ऑल कर लेंगे ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। देख लेते हैं गाइज क्या-क्या सवाल पूछे गए। तो गाइज पहले जो भी आपकी शिफ्ट है उसका पहला सवाल पूछा गया, भारत की 11वीं पंचवर्षीय योजना के समय भारत का योजना आयोग का अध्यक्ष कौन था? ठीक है गाइज, इनका नाम था डॉक्टर मनमोहन जी, ये आपको याद रखना है। और दोस्तों लाइक करते हुए चलेंगे, सब्सक्राइब करते हुए जरूर चलेंगे। देख लेते हैं गाइज अगला सवाल। एक सवाल आपसे ये भी पूछा गया, विकास सॉरी राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? तो गाइज ये किया गया था 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन में, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों हम 100% रियल एनालिसिस देने में विश्वास रखते हैं। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपका ये भी बढ़िया पूछ लिया गया, बहुत आसान था। वित्त मंत्रालय के तहत प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना कब लागू की गई थी? तो गाइज ये की गई थी 17 सितंबर 2016 को, ये भी आपको याद रखना है। देख लेते हैं गाइज अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपसे ये भी पूछ लिया गया, राउफ नृत्य, राउफ एक डांस है, भारत के किस राज्य में होता है? तो गाइज ये होता है भारत के जम्मू एंड कश्मीर राज्य में, ये आपको याद रखना है। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपका ये बेहतरीन करंट का पूछ लिया गया, अगला आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप कब और कहां आयोजित किया जाएगा? तो गाइज ये किया जाएगा 2022 में दक्षिण अफ्रीका में, ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट सवाल है, अगले शिफ्ट में भी आएगा। अगला सवाल भी देख लेते हैं क्या पूछा गया। एक सवाल गाइज आपका ये इतिहास से पूछ लिया गया, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहां पर दिया था? बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहां पर दिया था? तो गाइज ये दिया था आपका कहां पर? सारनाथ में, यह आपको याद रखना है। सारनाथ इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन। और बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? इनका नाम था सिद्धार्थ, ये भी आपको याद रखना है।
सिद्धार्थ था इनका नाम। अगला सवाल भी देख लेते हैं गाइस, क्या पूछ लिया गया। सम्राट अशोक, सम्राट अशोक निम्नलिखित मौर्य शासकों में किसका पुत्र था? तो गाइस ये था बिंदुसार का पुत्र, यानी बी ऑप्शन इस सवाल का राइट हो जाएगा। ये सवाल भी आपका पूछ लिया गया। देख लेते हैं गाइस, आगे बढ़ लेते हैं। एक सवाल गाइस आपसे ये भी पूछा गया, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 15 मार्च को। 15 मार्च इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये चैनल सबसे बेस्ट है अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। कोई भी आपका एग्जाम हो, एसएससी का, पैट का, दिल्ली पुलिस, यूपी पुलिस, कोई भी एग्जाम हो, सब्सक्राइब कर लेना गाइस सभी बच्चे। अगर आप अपने मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, एक गवर्नमेंट जॉब लेना चाहते हो, ठीक है। अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइस आपसे ये भी पूछ लिया गया, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? कौन सा शब्द तद्भव है? ए ऑप्शन, यानी अचरज इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल। एक सवाल आपसे हिंदी का ये भी पूछा गया, रम्या का पर्यायवाची शब्द नहीं है। कौन से पर्यायवाची शब्द नहीं है? दोस्तों रम्या का पर्यायवाची ये भी है, ये भी है, ये भी है, लेकिन ये नहीं है। तो बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। इसने पूछा था रम्या का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, तो बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। दोस्तों गणित और रीजनिंग, जो भी गणित के सवाल है सॉरी, उनको मैं ट्रिक से कराने वाला हूं। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइस आपसे ये भी पूछ लिया गया, रुग्ण का विपरीत क्या है? रुग्ण का विपरीत क्या है? तो गाइस ये होता है, रुग्ण का मतलब होता है बीमार। क्या होता है? बीमार। बीमार का उल्टा क्या होगा? जिसमें कोई रोग ना हो, स्वस्थ हो, कोई रोग ना हो, स्वस्थ हो। तो राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी निरोग, जिसमें कोई रोग ना हो। विपरीत पूछा है, बीमार का उल्टा हो जाएगा स्वस्थ यानी निरोग, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। इस प्रकार आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। और दोस्तों हम विश्वास रखते हैं रियल एनालिसिस देने में, ठीक है। सारे जितने भी सवाल बच्चों ने मुझे बताए, एक एक सवाल मैं आपको बता रहा हूँ। महानंतर, महानंतर शब्द विशेषण की अवस्था का बोधक है। तो गाइस इसमें से राइट आंसर क्या होगा? मूलावस्था, उत्तरावस्था, उत्तमावस्था, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा उत्तरावस्था, बी ऑप्शन आपका राइट चला जाएगा। अगला सवाल भी देख लेते हैं, क्या पूछा गया गाइस। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, राम बाजार से 4 किलो आटा लाया, निम्नलिखित वाक्य में कौन सा विशेषण है? मतलब 4 किलो आटा लाया यानी ये मात्रा का बोध करा रहा है, क्वांटिटी, इसका बोध करा रहा है, ठीक है। तो ये कौन सा होता है? ये होता है परिमाण, जो हमें माप बताता है किसी चीज़ का। तो राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, चार किलो आटा यानी हमें मात्रा का बोध करा रहा है, तो डी ऑप्शन आपका राइट चला जाएगा। दोस्तों देखो, मैं आपको फिर बता रहा हूं, कोई भी बच्चा सब्सक्राइब किए बिना नहीं रहेगा, प्लीज़ हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर आप अपने मम्मी पापा के सपने पूरे करना चाहते हो सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइस आपका अंग्रेजी का पूछा गया, I knew your college library was run chaotically, मतलब आपकी जो कॉलेज की लाइब्रेरी है मुझे पता चला वो अस्त व्यस्त हो चुकी है, but only recently did I discover, मुझे हाल ही में पता चला कि उसकी कंडीशन कितनी बेकार थी। तो गाइस यहाँ पर क्या है, वाज है, यह आपका कौन सा टेंस है, पास्ट। दूसरा सेंटेंस भी आपका पास्ट में होना चाहिए, यहाँ पर इज दिया गया है, तो क्या होना चाहिए था, वोज। तो गलती कहाँ पर है, सी ऑप्शन में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। तो गाइज यही आपका राइट आंसर चला जाएगा। मतलब कोई भी दो सेंटेंस अगर किसी भी कंजंक्शन से जुड़े हुए हैं तो गाइज इन सेंटेंस में हमेशा जो हमारा टेंस होता है, काल होता है, वो हमेशा सेम होता है, बराबर होता है। यहाँ भी वोज आएगा, यहाँ भी वोज आएगा। तो ये गलती थी आपकी, आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइस आपसे ये भी पूछ लिया गया, select the most appropriate antonym of the given word. इसका एंटोनिम बताना यानी उल्टा बताना है, विपरीतार्थक शब्द। इंसोलेंट का मीनिंग क्या होता है, बदतमीज, असभ्य, असभ्य और ढीठ। तो इसका उल्टा क्या होगा, जो विनम्र हो, सबकी बात मानता हो, तो यानी वो हो जाएगा सबमिसिव। फोर्थ ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सबमिसिव का मतलब होता है विनम्र। फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट चला जाएगा। अगला सवाल भी देख लेते हैं दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है प्लीज़ लाइक करते रहेंगे, सब्सक्राइब जरूर करते रहेंगे गाइस, काफ़ी इंपॉर्टेंट। इसी तरीके से मैं डेली क्लास भी कराता हूँ गाइस। अगर आपका आठ अगस्त को एग्ज़ाम है, अगर आप लोगों का आठ अगस्त को एग्ज़ाम है तो गाइस अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हो ये चैनल आपके लिए बेस्ट रहेगा। मैं डेली क्लास लगाता हूँ, आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगा। देखो सवाल क्या पूछा गया, select the most appropriate antonym of the given word. तो गाइस ये क्या दिया गया है, परमिट का एंटोनिम बताना यानी उल्टा बताना है। परमिट का मतलब होता है किसी को अनुमति देना और फॉरबिड का मतलब होता है किसी को मना करना। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, हमें उल्टा मीनिंग बताना था। थर्ड ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा, ये आपको याद रखना है। तो गाइज देख लेते हैं अब गणित के सवालों को ट्रिक से कर लेते हैं।
तो गाइस ये गणित का सवाल काफ़ी आसान पूछा गया, इसको मैं बेहतरीन तरीके से ट्रिक से बता देता हूँ। देखो पी और क्यू, पी और क्यू एक परियोजना को 25-50 दिनों में ख़त्म करते हैं, पूरा करते हैं। यदि वे एक साथ मिलकर इस परियोजना को पूरा करें तो कितने दिनों में 18% भाग पूरा हो सकता है? देखने से डरना नहीं है, सवाल आसान है। पी करता है कितने दिनों में? 25 दिनों में। क्यू कितने दिनों में करता है? ये करता है 50 दिनों में। अब तरीका देखना, देखो गाइस जो हमारा वर्क होता है, टोटल वर्क होता है, वो होता है एफिशिएंसी टोटल इनटू टाइम, यानी कार्य बराबर होता है क्षमता इनटू समय, अक्षमता। ठीक है, अब देखो इनकी अक्षमता निकालेंगे कैसे, इनका एलसीएम ले लो, लघुत्तम ले लो, 50 आ जाएगा। इनकी अक्षमता कैसे आएगी, इस 25 से 50 को भाग करो, 25 दूनी 50, तो इसकी क्षमता ये आ गई, 50 से इसे भाग करो, 50 एकम 50, तो गाइस टोटल अक्षमता कितनी आ गई, 3। ठीक है, अब देखो टोटल काम कितना है हमारा, टोटल काम 50 ये दिया गया है हमें, बराबर टोटल क्षमता कितनी है 3 गुणा टाइम। अब इसने बोला है कितने दिनों में परियोजना का 18% भाग पूरा हो जाएगा, इसका 18% कर दो, बस इतना करना था आपको। 50 दूनी 100, 2 से काटेंगे 9 बार, तो यह आ जाएगा आपका 9 बराबर तीन टी। 3 से काटेंगे 3 बार, यानी जो आपकी परियोजना है 3 दिन में समाप्त हो जाएगी। तो राइट आंसर आ जाएगा 3 दिन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन। तो गाइस इस प्रकार आप लोग ये सवाल कर सकते थे, ऐसे ट्रिक से आप लोग आराम से करके आ सकते थे, इतना टाइम आपको लगने वाला था। ओके गाइज, ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा, आप लोग लाइक भी कर रहे होंगे। अगर आप लोग ऐसे पढ़ाई करना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर सब्सक्राइब करके जरूर जाएंगे गाइस। मैं आपको इसलिए बार-बार बोल रहा हूँ ताकि आप लोग भूलो ना। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपसे ये भी पूछा गया, 2 और 98 के बीच माध्यानुपाती ज्ञात करें, यानी मीन प्रोपोर्शन ज्ञात करें। देखो गाइस मीन प्रोपोर्शन क्या होता है, बी होता है। अब इनमें लॉजिक क्या लगता है, ए बटे बी बराबर बी बटे सी, तीन संख्या होती है, ए अनुपात बी अनुपात सी। अब इनमें जब गुणा करोगे तो ये आपका माध्य अनुपाती होता है बीच वाला, तो ये आ जाएगा आपका बी वर्ग बराबर ए सी। जब आप इनकी गुणा करोगे दोनों तरफ तो बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, रूट ए सी। ए कितना दिया गया है हमें, ए दिया गया दो गुणा अट्ठानवे, इस पे लगा देंगे ये ऐसे ही। आप कैसे करेंगे, अट्ठानवे को लिख लेंगे, दो तो पहले से है, दो गुणा उनचास, इसको लिख लेंगे तोड़ के। अब क्या करेंगे, इसको क्या करेंगे, दो गुणा दो उनचास को लिख लेंगे सात गुणा सात। अब इनमें से एक एक बाहर आ जाएगा, ये आपको पता होगा। तो बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, दो गुणा में सात। जब आप इसको सोल्व करोगे तो ये आएगा फोर्टीन, यानी डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, चौदह आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो गाइज इस प्रकार आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे, फोर्टीन इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों बच्चों ने जो भी मुझे सवाल बताए हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर देंगे, सब्सक्राइब कर देंगे। भगवान करे आपके सपने सच हो, आपका सिलेक्शन हो जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. Channel को ज्वाइन करके जाना अगर किसी भी गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट जॉब में आप लोग सिलेक्शन लेना चाहते हो। फ्री में आपको पढ़ाई मिलेगी, बहुत बेहतरीन पढ़ाई मिलेगी। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।